हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जेकेएसएसबी की ओर से एक इम्पॉर्टेंट नोटिस निकल कर आई है। दोस्तों ये जो नोटिस है वो यहाँ पर क्लास फोर्थ की जो फाइनल लिस्ट निकाली गई थी जिसमें 3422 कैंडिडेट्स थे, इसके रिगार्डिंग यहाँ पर ये नोटिस निकाली गई है। दोस्तों ये जो फाइनल लिस्ट निकाली गई थी जिसमें 3422 कैंडिडेट्स थे, इसमें से जैसे ही ये फाइनल लिस्ट निकाली गई थी उसके बाद वन मंथ का टाइम दिया गया था यहाँ पर डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट कराने का। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इस लिस्ट में कुछ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने यहाँ पर अभी तक क्लेरिफाई नहीं किया है दोस्तों कि इनकी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन जो है वो ट्वेल्थ पास ही है दोस्तों, ठीक है, यानी इससे ज़्यादा इनकी क्वालिफिकेशन नहीं है, मैक्सिमम इनकी क्वालिफिकेशन जो है वो ट्वेल्थ पास ही है। तो ये यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट यहाँ पर सबमिट अभी तक इन्होंने नहीं कराए हैं अपनी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग, तो इसीलिए यहाँ पर इनकी जो रिकमेंडेशन है इसको यहाँ पर विदहेल्ड करके रखा गया है, यानी कि रोक करके रखा गया है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर जेकेएसएसबी का कहना है यहाँ पर कि इनको ये जो कैंडिडेट्स हैं जिनकी यहाँ पर लिस्ट भी इन्होंने यहाँ पर अटैच की है एनेक्सर ए में, इनसे ऐसा कहा गया है कि आपको एक बार फिर से फाइनल अपॉर्चुनिटी दी जा रही है, मौका दिया जा रहा है कि भाई आप अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको सबमिट कर दीजिए, ठीक है, with regard to their maximum, यानी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग जो आपसे यहाँ पर ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वो यहाँ पर आप सबमिट कर दीजिए। इसके लिए यहाँ पर फाइनल मौका दिया जा रहा है, आपको एक अपॉर्चुनिटी दी जा रही है, ठीक है। और यहाँ पर जो है इन कैंडिडेट्स की लिस्ट भी यहाँ पर अटैच की है इन्होंने एनेक्सर ए में, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। और ये जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट है दोस्तों वो आपको तीन दिन में यहाँ पर जमा कराने हैं। चौबीस ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेकर छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपने सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। यानी document as proof along with, यानी necessary document as a proof आपको यहाँ पर जमा कराने हैं और उसके साथ में एक अंडरटेकिंग भी आपको यहाँ पर देना है with regarding to withheld recommendation, यानी विदहेल्ड जो आपकी रोक करके रखी गई है रिकमेंडेशन, इसके रिगार्डिंग आपको एक अंडरटेकिंग भी यहाँ पर देनी है और जो necessary document as a proof आपसे मांगा गया है, ठीक है दोस्तों। तो छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस, छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक आपने ये जो है वो सबमिट कराने हैं डॉक्यूमेंट। और ये कहाँ पर आप करा सकते हैं, तो J K S S B Jammu and Kashmir service selection board central office Hema complex sector तीन छन्नी हेमत जम्मू में। और यहाँ पर in the office of administrative officer divisional office J K S S B Ibrahim colony lane lane number two Perepora Srinagar में आप यहाँ पर जमा करा सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, तो इसके अला इसके बाद फिर ये यहाँ पर जो है आपको beyond which no further claim shall be entertain. ठीक है, तो यहाँ पर ये 26/11 तक ही आप यहाँ पर जो है दोस्तों वो अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हैं और ये यहाँ पर फाइनल अपॉर्चुनिटी दी गई है JKSSB की ओर से। तो मैं होप करता हूँ दोस्तों कि आपने इसको चेक कर दिया होगा। ठीक है, थोड़ा सा अगर हम नीचे स्क्रॉल करें दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं एनेक्सर ए में इन्होंने उन कैंडिडेट्स की लिस्ट भी यहाँ पर अटैच की है जिन्होंने अभी तक क्लेरिफाई नहीं किया है अपनी क्वालिफिकेशन को लेकर, अपनी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन को लेकर। ठीक है, जैसे कि मैं एक दो यहाँ पर नेम रीड कर लेता हूँ दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंडिडेट का name Yashmina, Yashmina Akhtar son of Ghulam Nabi Najar. यहाँ पर इनकी डेट ऑफ बर्थ आप देख सकते हैं, domicile district Anantnag, social caste, written test score इनका दिया गया है। ठीक है, ये सारी चीज़ें डिपार्टमेंट इनको अलॉट हुआ है, department of food civil supplies and consumer affair. ठीक है, इसके आगे आप देख सकते हैं रिकमेंडेशन जो है वो विद हेल्ड करके रखी है, माने रोक के रखी गई है, subject to clarification regarding maximum qualification, यानी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग यहाँ पर क्लेरिफिकेशन ना होने की वजह से इनकी जो रिकमेंडेशन है उसको रोक करके रखा गया है। ठीक है, तो आप अपनी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन जो है दोस्तों आपकी ट्वेल्थ पास ही है, ये यहाँ पर इनको क्लेरिफाई कर दीजिए। जो इनको डॉक्यूमेंट्स, जो इन्होंने डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं वो यहाँ पर सबमिट कर दीजिए, एक रिकमेंडेशन, एक अंडरटेकिंग दे दीजिए, ठीक है, कि मैं ट्वेल्थ पास ही हूँ, इससे ज़्यादा मेरी क्वालिफिकेशन नहीं है। इन केस दोस्तों अगर पकड़ी जाती है आपकी ट्वेल्थ पास नहीं है, इससे ज़्यादा आपकी क्वालिफिकेशन है, लेकिन आपके मेंशन किया कि मेरी ट्वेल्थ पास ही यहाँ पर क्वालिफिकेशन मैक्सिमम है, तो ऑटोमेटिक जो है अगर आप पकड़े जाते हैं कभी भी इन फ्यूचर आप पकड़े जाते हैं तो आपकी नौकरी तो जाएगी ही जाएगी दोस्तों। इसके अलावा भी यहाँ पर आपके खिलाफ स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट एक्शन यहाँ पर लिया जाएगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें मेंशन है दोस्तों। मैं होप करता हूँ आपने इस लिस्ट को देख लिया होगा दोस्तों। So thank you very much.